नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूं आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हां, रागी के फायदे एवं नुकसान के बारे में आइए आज हम सभी जानते हैं। रागी हमारे जीवन में बहुत ही लाभदायक पोषक तत्व है। यह देखने में बिल्कुल सरसों जैसा लगता है। इसको अंग्रेजी में फिंगर मिल्टस और भारत में नाचनी बोला जाता है। रागी अपने अमीनो एसिड मिथियोनाइन के लिए महत्वपूर्ण माना जाता है, जो अक्सर स्टार्च से भरपूर खाने पर निर्भर करते हैं, जैसे कसाव, कच्चे केले, पॉलिश किए हुए चावल और मकई। प्रोटीन, कैल्शियम, रेशांक और लोहा से भरपूर रागी का प्रयोग विश्व भर में विभिन्न खाद्य पदार्थों में किया जाता है। जी हाँ, सबसे ज़्यादा किसी को अगर अमीनिया की बीमारी है, यानी कि ब्लड नहीं बन रहा है, एनीमिया है, तो उसको दूर भगाने में रागी का प्रयोग किया जाता है। आइए जानते हैं सबसे पहले क्या होता है रागी। रागी का ऊपरी परत पचाया नहीं जा सकता है, इसीलिए इस अनाज का प्रयोग करने से पहले इसे धोना चाहिए और छिलके को निकालना आवश्यक होता है। इस प्रक्रिया को करने के बाद इसे अंकुरित किया जाता है और ये ख़राब नहीं होता है, इसीलिए इसकी पौष्टिकता बनी रहती है। इस अनाज का प्रयोग आप छीलकर या आटे में पीसकर या माल्ट बना करके कर सकते हैं। इसका प्रयोग हम बहुत से तरह से स्वादिष्ट मिठाई या बच्चों के लिए कर सकते हैं, नाश्ते में प्रयोग ले सकते हैं आप इसका। रागी बाज़ार में मिलेट के रूप में पाया जाता है या मिलता है, आटे के रूप में आसानी से मिल जाता है, नहीं तो आप इंटरनेट से भी मंगवा सकते हैं। रागी जब भी खरीदें नया और ताज़ा देख करके ही खरीदें। जब भी खरीदें तो उसमें ज़रूर देखें कि नमी न हो। जी हाँ, सूखी रागी लें। किचन के राशन को एयर टाइट डब्बे में तो रखती ही होंगी, वैसे ही आप रागी को भी स्टोर करके रखें। इसे ठंडी और सूखी जगह पर रखें जिससे ये ख़राब नहीं होगी। रागी तो पौष्टिकता से भरा शानदार अनाज है, साथ ही इसमें 6.7% उच्च गुणों वाला प्रोटीन भी होता है। इसका प्रयोग पारंपरिक रूप से शिशु के लिए खाने के रूप में किया जाता है। पोररिज बनाने में आसान होता है और अगर आपका बच्चा इसे पचा सके तो थोड़े पहले से भीगे हुए सूखे मेवे के साथ मिला करके इसकी पौष्टिकता बढ़ाई जा सकती है। बहुत कम लोग, खास करके भारतीय, इसके स्वास्थ्य लाभ और पोषण संबंधी मूल्य के बारे में जानते हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर आप रागी को अपने आहार में शामिल करें तो आपको बहुत से लाभ होंगे। रागी का सेवन या उपयोग करने के तरीके के बारे में आइए जान लीजिए। रागी से हम कई प्रकार की स्वादिष्ट खाद्य पदार्थों को बना सकते हैं। जी हाँ, रागी नन्हे शिशु और छोटे बच्चों के खाने के लिए मशहूर है। बच्चों के लिए रागी पोररीज बनाने के लिए ज़रूरत मात्रा में रागी को पानी में भिगो करके पीस लेना होता है। रागी के दूध को छान कर थोड़े से घी, नमक या दूध में पका लेना चाहिए। गाढ़ा होने तक पकाना होता है इसको। भुने हुए रागी को पीसी हुई चीनी, इलायची और घी के साथ मिला करके हम रागी के लड्डू भी बना सकते हैं। रागी का रंग पकाने के बाद गहरा भूरा हो जाता है और बच्चों को शायद पसंद ना आए, इसीलिए रागी को अन्य अनाज के साथ मिला करके इस पौष्टिक खाने को उनके आहार में शामिल कर सकते हैं आप। रागी के आटे के पेस्ट को दूध में और अपनी पसंद के फल, सूखे मेवे और नट्स से मिला करके एक आसान सा पोररीज बनाया जा सकता है। जी हाँ, पीसे हुए रागी को ब्रेड और मुफिस व्यंजन में मिलाया जा सकता है। रागी का हलवा और स्वादिष्ट नमकीन भी हम बना सकते हैं। आइए चलिए जानते हैं रागी के फ़ायदे एवं उपयोग, जिससे हम जान सकें कि इसके कितने फ़ायदे हैं और कितने नुकसान। हड्डी के विकास के लिए रागी का उपयोग। आप तो जानते ही होंगे कि रागी हड्डी को मजबूत करने के लिए उपयोग में लाई जाती है, क्योंकि इसमें कैल्शियम की मात्रा भरपूर होती है। रागी में अन्य अनाज के मुकाबले ज़्यादा कैल्शियम होता है। ऑस्टियोपोरोसिस को रोकने एवं हड्डी के विकास के मामले में कैल्शियम का एक महत्वपूर्ण कारक है। कैल्शियम की गोली लेने की बजाय बढ़ते बच्चों के आहार में रागी देना इससे ज़्यादा लाभदायक साबित हो सकता है। फाइबर में उच्च रागी। जी हाँ, सफ़ेद चावल के तुलना में रागी में उच्च मात्रा में फाइबर होता है। इससे रागी पाचन में सहायता करता है, ज़्यादा खाने से बचाता है और आपको काफ़ी समय तक पूर्ण महसूस कराता है। अमीनो एसिड, लेसिथिन और मेथियोनिन लीवर में से अतिरिक्त फैट से छुटकारा दिला करके आपके शरीर के कोलेस्ट्रॉल के स्तर को कम करने में मदद करता है। मधुमेह में लाभकारी। जी हाँ, आज ज़्यादातर लोग डायबिटीज़ से पीड़ित हैं। रागी में मौजूद पदार्थ हमारे शरीर में शुगर लेवल को नियंत्रित रखते हैं और डायबिटीज़ के मरीज़ को ज़्यादा परेशानी नहीं होने देते हैं। इसका सेवन करने से आपका शुगर लेवल कंट्रोल रहेगा और आप स्वस्थ रहेंगे। नियमित रूप से जिन आहार में रागी शामिल होता है वह कम ग्लाइसेमिक प्रतिक्रिया के लिए जाने जाते हैं। इसे आपके सुबह के भोजन में शामिल करने या दोपहर के भोजन में लेना सबसे अच्छा होता है, ताकि पूरे दिन आपके सिस्टम को ट्रैक पर रखा जा सके। रागी से बनी चीज़ें जैसे अनीमिया के लिए फ़ायदेमंद होती हैं। जी हाँ, रागी प्राकृतिक आयरन का स्रोत है। अनीमिया एवं हीमोग्लोबिन स्तर से पीड़ित रोगी अपने खाने में रागी को शामिल करना शुरू कर सकते हैं, जिससे हमारी बॉडी में जो भी खून की कमी होती है वो पूरी हो जाती है। लस मुक्ता होता है रागी। जी हाँ, सीलिएक रोग वाले लोग या लस मुक्त आहार लेने वाले लोग रागी को अपनी दैनिक खपत में शामिल कर सकते हैं, क्योंकि यह लस मुक्त होता है। ज़्यादातर अनाजों के साथ ऐसा नहीं होता, क्योंकि लस सभी अनाजों में एक प्रमुख पोषक तत्व होता है। रागी का पोर्रिज शिशु के लिए उपयोगी। जी हाँ, दक्षिणी भारत में जहां रागी का व्यापक रूप से उपयोग होता है, 28 दिनों के अंदर जन्मे बच्चे को उनके नामकरण के दिन रागी का दलिया खिलाया जाता है। वहां ऐसा माना जाता है कि रागी बेहतर पाचन को बढ़ावा देता है। इसमें मौजूद उच्च कैल्शियम और आयरन सामग्री हड्डी एवं शिशु के समग्र विकास के लिए उपयोगी होता है। शिशुओं को मां का दूध छुड़वा करके कुछ खिलाने की प्रक्रिया के दौरान विशेष रूप से संसाधित रागी पाउडर व्यापक रूप से उपलब्ध कराए जाते हैं। स्तनपान कराने वाली महिलाओं के रागी के फायदे आइए जान लेते हैं। जो महिला अपने बच्चों को अपना दूध पिलाती है उन्हें अपने आहार में रागी को शामिल करना चाहिए, विशेषकर जब यह हरा होता है, क्योंकि यह माँ का दूध हो उसको बढ़ाता है और दूध को आवश्यक अमीनो एसिड, लोहा और कैल्शियम प्रदान करता है, जो माँ और बच्चे के पोषण के लिए आवश्यक होता है। त्वचा को रखता है जवां। जी हाँ, त्वचा को जवां बनाए रखती है रागी। त्वचा को युवा बनाए रखने के लिए रागी अद्भुत है। इसमें मेथियोनिन और लाइसिन जैसे महत्वपूर्ण अमीनो एसिड होने के कारण इसे लेने से त्वचा के ऊतकों में कम झुर्रियों की संभावना होती है। रागी विटामिन डी के कुछ बहुत ही प्राकृतिक स्रोतों में से एक है। मस्तिष्क के लिए रागी का उपयोग आइए जान लेते हैं। रागी में अमीनो एसिड और एंटीऑक्सीडेंट की पर्याप्त मात्रा में बॉडी को स्वाभाविक रूप से आराम देने में मदद करती है। सामान्य बीमारी जैसे चिंता, अनिद्रा, सिरदर्द का हल रागी से किया जा सकता है। उच्च रक्तचाप पे कंट्रोल। जी हाँ, ब्लड प्रेशर की समस्या आजकल सभी में बहुत आम हो गई है। रागी से बनी रोटी का सेवन करने से हमारा रक्तचाप नियंत्रित रहता है और आपको कोई परेशानी नहीं होती है। इसका रोजाना सेवन समय पर करें। आप चाहें तो इसके साथ नींबू पानी भी पी सकते हैं, आपका रक्तचाप सही रहेगा। रागी में बहुत से तत्व ऐसे होते हैं जो हमारे रक्तचाप को आसानी से कंट्रोल कर लेते हैं, तो यह हमारे लिए फ़ायदेमंद होता है। वजन कम करने में रागी के फ़ायदे। आजकल सभी लोग मोटापे से बहुत परेशान हैं, तरह तरह की दवाइयाँ और एक्सरसाइजेज करते हैं ताकि मोटापा कम हो जाए, पर सही मायनों में वो फेल हो जाते हैं। जी हाँ, रागी में अमीनो एसिड और ट्राइफोन होता है जो हमारे शरीर पर जमे हुए एक्स्ट्रा फैट को हटाने में मदद करता है। इसीलिए रागी के इस्तेमाल से आप मोटापे से भी छुटकारा पा सकते हैं और इसमें फाइबर के गुण होते हैं जिससे हमें कम भूख लगती है, जिससे कि कम खाना की इच्छा होती है, जिसकी बदौलत आपका वजन कंट्रोल रहता है। इसके गुणों का लाभ उठाने के लिए हमें इसे सुबह नाश्ते में लेना सबसे अच्छा होता है ताकि हमारा पेट पूरा दिन भरा रहे।
ये तो हो गया रागी के फ़ायदा, लेकिन आइए जानते हैं कुछ नुकसानों के बारे में भी इसके। जी हाँ, हालांकि रागी हमारे लिए बहुत फ़ायदेमंद है, पर रागी की उच्च खपत से बचा जाना चाहिए, यानी कि ज़्यादा मात्रा में इसका सेवन नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये शरीर में ऑक्सेलिक एसिड की मात्रा में वृद्धि कर सकता है। इसीलिए गुर्दे की पथरी और यूरिनरी कैलकुली वाले रोगियों को इसे लेने की सलाह नहीं दी जाती है। इसमें मौजूद फाइबर और सीरियल एसिड्स हमारे शरीर की पाचन शक्ति को एकदम स्वस्थ और चुस्त रखते हैं। रागी का रोजाना इस्तेमाल करने से आपको कभी भी कब्ज की परेशानी नहीं होगी और आपकी पाचन क्रिया समय पर चलती रहेगी। जो भी मैंने आप सभी को बेनिफिट्स बताए ये शोधों पर आधारित थी, इसीलिए किसी को भी अपनाने से पहले आप अपने निजी डॉक्टर से परामर्श अवश्य ले लें। ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ते हैं एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।